हेलो दोस्तों, मैं हूं sagar और फिर से आप सबों को स्वागत करता हूं अपने इस सागर टेक यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज का जो मेरा टॉपिक होने वाला है ये बेसिक कंप्यूटर नॉलेज का जो पार्ट चल रहा है, इसमें इसमें होने वाला है कि what is input and output device. तो अगर आपने पहले का दो वीडियो नहीं देखा है मेरा, जो what is computer और कंप्यूटर मुख्यतः कितने आ, आ, क्या बोलते हैं उसको, मेन पार्ट्स क्या होते हैं, कैसे कंप्यूटर मिलकर बना होता है, ये सारी चीज़ मैंने पहले दो वीडियो में बताया, तो आप उनको देख लीजिए, फिर इसको देखिएगा तो आपको बेहतर तरीके से समझ में आएगा। और दोस्तों एक्चुअली ये इनपुट और आउटपुट डिवाइस का जो पार्ट है, इसको मैं शुरू करने के पहले आप सबों को मैं बता दूं कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो thank you दोस्तों, चलिए फिर शुरू करते हैं। तो क्या होता है इनपुट डिवाइस? तो इनपुट डिवाइस एक ऐसा डिवाइस है जिसके थ्रू या जिसके माध्यम से आप अपनी बातों को कंप्यूटर से कह सकते हैं या अपनी बातों को कंप्यूटर से समझा सकते हैं, या आप इनपुट डिवाइस के थ्रू कंप्यूटर से कोई भी काम करवा सकते हैं। ये है इनपुट डिवाइस। I think समझ में आ गया होगा आपको। चलिए तो कुछ कुछ इनपुट डिवाइस देख लेते हैं। जैसे हमारा कीबोर्ड हो गया। कीबोर्ड हमारा मेन इनपुट डिवाइस होता है, क्योंकि जब भी आप कुछ टाइप करते हैं तो वो इनपुट कहाँ होता है, कंप्यूटर के थ्रू, कंप्यूटर के अंदर। मतलब कोई भी ऐसा बाहर का डिवाइस जिसके थ्रू आप कोई भी चीज कंप्यूटर के अंदर भेज सकते हैं, वही हमारा इनपुट डिवाइस होता है। तो कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, उसके थ्रू क्या करते हैं हम लोग, किसी भी चीज़ों को कंप्यूटर के अंदर डाल सकते हैं। और कीबोर्ड माउस जो है हमारा, वो सबसे मेन हमारा इनपुट डिवाइस कहलाता है। उसके बाद बहुत सारे हैं, आप स्कैनर बोल सकते हैं, जॉयस्टिक बोल सकते हैं, लाइट पेन बोल सकते हैं, बारकोड रीडर है, माइक्रोफोन है। ये सारी चीज़ें जो आते हैं, ये सारी चीज़ें आपका इनपुट डिवाइस के अंदर आते हैं, क्योंकि इन सारे चीज़ों से हम किसी ना किसी तरीके से अपनी चीज़ों को, अपनी बातों को, अपनी डेटा को कंप्यूटर के अंदर इनपुट करते हैं, कंप्यूटर के अंदर भेजते हैं। इसीलिए ये हमारा इनपुट डिवाइस में आता है। और ऐसा कोई भी डिवाइस जिससे आपको लगता है कि इसके थ्रू हम कंप्यूटर में कुछ भी इनपुट कर सकते हैं, कंप्यूटर के अंदर कुछ भेज सकते हैं, तो वो आप उसको इनपुट डिवाइस में काउंट कर सकते हैं बिना कोई झिझक के। अब बात करते हैं आउटपुट डिवाइस का। तो आउटपुट डिवाइस क्या होता है? तो मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था कि आ, क्या होता है कि कंप्यूटर के अंदर जब हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर पढ़ रहे थे हम लोग, आ, उस वक्त शायद मैंने बताया था कि कंप्यूटर के अंदर जब कोई चीज़, कोई डेटा कंप्यूटर के अंदर रहता है तो वो प्रोसेस होता है। हम लोग इनपुट करते हैं, प्रोसेस होता है। प्रोसेस होने के बाद जो आउटपुट आता है, जो आपको दिखता है, वो आपका आउटपुट डिवाइस के माध्यम से आता है। जैसे अगर हम पहला ले लें मेरा डिस्प्ले, डिस्प्ले जो मेन पार्ट होता है कंप्यूटर का, जो स्क्रीन जिसको मॉनिटर बोलते हैं आप लोग, तो वो जो डिस्प्ले है वो क्या है मेरा आउटपुट डिवाइस है। अगर हम कुछ भी चीज़ टाइप कर रहे हैं तो वो दिख कहाँ रहा है, हमारा स्क्रीन पे दिख रहा है। तो स्क्रीन पे दिख रहा है तो स्क्रीन पे दिखने का मतलब ये हुआ कि वो जो है मेरा, वो मेरा कहीं ना कहीं आउटपुट डिवाइस है। और ये आउटपुट डिवाइस किसी भी माध्यम से हो सकता है, चाहे वो वीडियो के रूप में हो, चाहे वो ऑडियो के रूप में हो, या वो हार्ड कॉपी के रूप में हो। हार्ड कॉपी क्या होता है कि जब जब आप कोई डॉक्यूमेंट कंप्यूटर के अंदर सेव करके रखते हैं तो उसको सॉफ्ट कॉपी कहते हैं, और जब उसी का प्रिंट आउट ले लेते हैं तो वो हमारा हार्ड कॉपी हो जाता है। क्योंकि मैंने पहले बताया था आपको हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर में, हार्डवेयर जिसको छू सकते हैं, तो हार्ड कॉपी मतलब जिसको आप छू सकते हैं। कंप्यूटर के अंदर अगर आपका मान लीजिए बायोडाटा रखा हुआ है, एक रिज्यूमे रखा हुआ है, तो आप उसको टच नहीं कर सकते, छू नहीं सकते उसको। लेकिन जब वो प्रिंट आउट के थ्रू बाहर आता है तो वो हार्ड कॉपी बन जाता है। और बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं इसमें कि सर सॉफ्ट कॉपी और हार्ड कॉपी क्या होता है, कि बहुत बार मुझे लोग पूछते हैं कि सर सॉफ्ट कॉपी भेजना है, सॉफ्ट कॉपी कैसे भेजेंगे या सॉफ्ट कॉपी क्या होता है। तो I think ये क्लियर हो गया होगा। ये भी एक सवाल बीच में आ गया इसलिए मैंने आपको बता दिया कि हार्ड कॉपी और सॉफ्ट कॉपी क्या होता है। सो तो जब भी कोई आउटपुट, चाहे आप देखते हैं ऑडियो, विजुअल, टेक्स्ट, वीडियो, किसी के थ्रू भी जो कंप्यूटर से निकल के आपको विजिबल हो रहा है, तो वो हो जाता है आपका आउटपुट। और आउटपुट डिवाइस भी बहुत तरह के, जैसे स्पीकर है, स्पीकर क्या है आपका आउटपुट डिवाइस है, डिस्प्ले आपका आउटपुट डिवाइस है, प्रिंटर आपका आउटपुट डिवाइस है, लेकिन स्कैनर आपका इनपुट डिवाइस है। याद रखिएगा प्रिंटर स्कैनर एक साथ होता है, इसलिए मैं बता रहा हूं आपको। प्रिंटर हमारा आउटपुट डिवाइस है लेकिन स्कैनर हमारा इनपुट डिवाइस है, तो इस बात को ख्याल रखिएगा आप। अगर ये दोनों को अगर एक लाइन में समझना चाहे तो आप ऐसे समझ सकते हैं कि इनपुट डिवाइस जो होता है वो कंप्यूटर को डेटा भेजता है और जो आउटपुट डिवाइस होता है वो कंप्यूटर से डेटा प्राप्त करता है। अगर ये एक लाइन में याद रख सकते हैं आप लोग तो ये बहुत अच्छा डेफिनेशन है इनपुट और आउटपुट डिवाइस का। तो thank you दोस्तों, कैसा लगा ये आपको इनपुट और आउटपुट डिवाइस का ये जो आ, वीडियो था वो अगर आपको समझ में आया तो आ, आप ज़रूर वीडियो को लाइक करें, और अगर कहीं समझने में परेशानी है तो आप कमेंट करके हमसे पूछें, मैं कोशिश करूंगा उसका आपको जवाब देने का। तो thank you दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। और धन्यवाद उन लोगों के लिए जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है उनके लिए। तो thank you दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।